वंदे वंदे दोस्तो अभी फिलहाल नगर निगम की पाँच सीटों पे जो बाई लेक्शन हुए उसके जो आज नतीजे आए हैं दिली की जनता ने पाँच में से चार सीटें आम आदमी पार्टी को और जीरो सीटें भारते जनता पार्टी को दी है इसके लिए मैं दिली की जनता को बहुत-बहुत बढ़ाई देना चाहता हूं आप सब लोगों को बहुत-बहुत बढ़ाई देना चाहता हूं सभी कारेकरताओं को जिन लोगों ने खूब मेहनत की थी ये जो नतीजें ये दिखाते हैं कि एक बार फिर से दिली की जनता ने आम आदमी पार्टी की दिली सरकार जो काम कर रही है उस काम पे अपना भरोसा जताया है और हम अच्छा काम कर रहे हैं इस पे अपनी दिली की जनता ने मोहर लगाई है ये दिखाता है कि दिली की जनता आम आदमी पार्टी के काम से बहुत ज़्यादा खुश है 2015 के चुनाओ में हमें 70 में से 66 सीट मिली थी 5 साल के बाद 2020 के चुनाओ में हमें 70 में से 62 सीट मिली थी जिसने दिखाया कि जनता हमारे काम से खुश है और अब 6 साल के बाद आज जब नगर निगम के उपचुना हुए तो आज पाँच में से चार सीट दे के दिल्ली की जनता ने बता दिया कि जैसे काम कर रहे हो ऐसे काम करते हो और जो जीरो सीट भारती जनता पार्टी की आई है वो ये दिखाती है कि एक तरफ जहां आम आदमी पार्टी के 6 साल के काम से दिल्ली की जनता बहुत खुश है दूसरी तरफ भारती जनता पार्टी के 15 साल के काम से MCD में दिल्ली की जंता बहुत नाराज है इतनी नाराज है इतनी नाराज है कि उनको जीरो पे ला दिया चारो तरफ दिल्ली के अंदर MCD ने गंदगी भेला रखी है MCD के अंदर MCD सब लोग कहते हैं MCD का फुल फॉर में most corrupt department इतना ब्रष्टा चार है MCD में जनता इस तरह का ब्रष्टा चार नहीं चाती जनता चाती है कि जैसा दिल्ली सरकार अच्छा काम कर रही है वैसा ही अच्छा काम अब MCD में होना चाहिए और यह जो 24 घंटे इनका यह जो चारो तरफ इन्होंने होडिंग लगाए केजरिवाल जी मुख्यमंत्री जी 13,000 करोड रुपए दो जो पिछले दिये थे वो तो खाली है बहुर दो तो वो जनता ने कहा भी देते हैं वो जनता को पसंद नहीं आए होडिंग जितने लगाए थे वो जनता को पसंद नहीं आए उसी का नतीजा है जनता देख रही है कि यह 24 घंटे पैसा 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 मांगते रहते हैं पैसा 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 मांगते रहते हैं दिल्ली सरकार का ज सारा पैसा दे दिया दिल्ली की जनता समझ गई कि वह केजरी वाल सरकार को तो जितना पैसा देना था दे दिया वो सारा लूट पार्ट करने के बाद कहते हैं और पैसा और पैसा और पैसा और पैसा जनता को ये पसंद नहीं आ रहा जनता को ये पसंद नहीं आ रहा कि हर महीने इनके पास तंखा देने को भी पैसे नहीं होते तंखा के लिए भी रोते रहते हैं तंखा के लिए भी रोते रहते हैं जनता को ये पसंद नहीं आ रहा कि जो सरकार आज अगर मैं मुख्यमंत्री हूँ हमारे को केंदर सरकार से कोई मदद नहीं मिलती अगर मैं रोना चालू कर दूँ मेरे को टीचर्स को तंखा देने के पैसे नहीं है तंखा देने के पैसे नहीं है तो मैं छोड़ दूँ फिर में में से नहीं ओर रहा तो छोड़ दूं हमने अइसा नहीं किया एक तरफ हम के अंद्र असरकार से पैसे भी मांगते हैं और दूसरी तरफ हम अपने सारे करमचारियों को तंखा भी देते हैं कहीं से लाएं कहीं से इंक blessing करें यह 24 गंटे जो जो सरकार अपने करमचारी own को सफाई करमचारी own को तंखा नहीं दे सकती उसको तो एक भी दिन रहने का अधिकार नहीं आँ जनता ने भी क्या दिया बहिए ऐसी सरकार नहीं चाहिए जो 24 गंटे बस ना तंखा देने को पैसे और 24 गंडे बस और पैसा और पैसा इसके लावा तो 15 साल में लोगों ने MCD में क्या देखा आज मेर से कोई पूछे दिल्ली सरकार में क्या काम किया मेर से क्या जंता से पूछे और दिल्ली की जंता छोड़ो पूरे देश में अगर जंता से पूछे कोई जाके गोवा में चल जा उत्तर प्रदेश में चले जाओं वैस्ट कहीं चले सो बोलो जी केजरी वाल ने क्या काम किया पूरे देश की जनता कह देजिस कूल ठीक कर दिये, की एस्पतार ठीक कर दिये बिजली कर दी, पानी ठीक कर दिया, सड़के बनवा दी, सारे देश की जनता कह रही है, और जनता से पूछो, पंदरा साल में नगर निगम में बीजेपी ने क्या किया, एक काम नहीं किना सकते, केवल चोरी करी, ब्रश्टाचार करा, सब कूड़ा फैलाया, गंदगी फैलाई, तो जनता को ये पसंद नहीं है, जनता अब MCD के अंदर बदलाव चाहती है, जनता चाहती है, जैसा काम दिल्ली सरकार कर रही है, वैसा काम यहां भी होना चाहिए, और ये जो इन्होंने हिंसा की राजनीती करी, मनीश जी के घर में घुसके, जिस तरह से इन्होंने तोड़ फोड करी, वो जनता देखती है, जनता क्या रही है, काम करो, तुमको काम करने के लिए वोट दिये थे, डिप्ति सीम के घर में घुसके तोड़ फोड़ करने के लिए वोट नहीं दिये थे जलबोड के अंदर घुसके इन्होंने तोड़ फोड़ करी जनता देख रही है चुपचा देख रही है जनता जब बटन दबाने का टाइम आता है जनता उस टाइम अपना जवाब देती है जनता को इस तरह की राजनीती पसंद नहीं है जनता कह रही है काम करने के लिए वोट नहीं दिया था हमने जल बोड में तोड़ फोड करने के लिए वोट नहीं दिया था जल बोड़ का सारा फरनीचर तोड़ दिया, सारे शीशे तोड़ दिये, इसलिए वोट नहीं दिया था, जनता को इस किसम की राजनीती पसंद नहीं है, तो मैं समझता हूं कि आज जो नतीजे आएं, शायद यही यह एक आगाज है कि अगले साल जो MCD का चनाव होगा, उसमे हमारे आज जो चार लोग जीते हैं, उन्हें मैं बहुत बहुत जनता की तरफ से बदाई देता हूं, और मैं उनसे यह कहता हूं कि जो भरोसा आज दिल्ली की जनता ने आप चारों पर किया है, उस भरोसे को मत तूटने देना, जैसा मैं हमेशा कहता हूं, एहंकार मतलाना अपने उपर और सबसे क्रिटिकल काम एक काoration काउंसलर क यह होता है, मौका देगी MCD में और मैं तो इसकी इंतजार कर रहा हूं हमने शिक्षा अच्छी करी स्वास्त अच्छा करा हमने बिजली अच्छी करी पानी अच्छा करा सड़के अच्छी कर दी अब एक सफाई रह गई है बड़ा दुख होता है अपनी दिल्ली में जब गंदगी देखत भारत मता की